नमस्कार साथियो आप सबको श्वागते ठाकर सार क्लासस में तो माई डियो फ्रेंड आप सबको पता ही है कि इस चल पे डेली में 15 से 20 मेट के एक विडियर दो जो किसी भी लेक्टी का बंदे के लिए बहुत ही इंपर्ण होता है तो साथ यह आप सबको पता होना जी कि इसम इसमें ग्शाम यहाँ में से नगया बनाटी कास कि इसमें कि करा दिया था ठीक है आज का अपना कोश्चन देखेंगे शाति हो 21 इसमें तैस में कि इसमें आप मैं डेश्टॉप पे देख़ेंगे कि इसमें कि मैंशे क्ौन सा पढ़ा हार तो अर्दे चालक की भाती परियोग किया था तो माईडी अफर्ड सभी को पता हुआ शिम्पल सा कोश्चन है आसान सा कोश्चन है और अपना आप नदिया हो यहां प्लास्टिक दिया अपना सलीकान होता है こ Strike सेमी कंड़क्शा कही है इसके बारे में आपको पूरा पता होना चाहिए सेमी कंड़क्टर सरिक आइसका उसी होते हैं कि जो सेमी कंड़क्टर होते है आरदा चालक बला का साथियों इसमें दो आफ्शन दिया जैसी कोफर दिया तो कोफर एक कंडेक्टर आप सबको पता होगा मोस्ट इंपोर्टन से भी कुछन पूछा या था लेक्टिकल में जो कोफर इसका सिंबॉल क्या होता है साथ यहां को पता होगा माईडिया मोस्ट इमपोर्टन है आगे दिखी को पॉष्यंट मचाहरा है इसमें प्लास्टीक आपको पता सबको इंसलेटर से मतलब के अपने कुछालक माटेरियल होता है टिक है आगे देखिए पितल पता होगा आपको सब्सक्राइब कि सब्सक्राइब में जिंग करेगा ठीक है तो माइड ये कोश्चन क्लियर हो गागा आगे देखिए नास कोश्चन क्या बोलना चाहा रहा कोश्चन अपना सलीकान पी एंजक्षन जो सलीकान होता है ना पी एंजक्षन डायोट की 25 डिग्री सल्सेस पर तापमान बेरियर ओल्टता होगा मतलब जो बेरियर पोटेंसियल जो होता है ना कितना होता सलीकान का यह पूछना चाहरा माइडियर फन्स पोस्ट इंपोर्डन कोश्चन है ऐं ट्रकों में भरबर के पूछा गया है कोशन बोलना चाहा तो है क्यूंकि हर बार एक्जाम में पूछा जा चुका कई सारी ऐसे पूछा गया है तो आप सबको पता होना चीजिए इसका प्रमाणो कर्मांग 32 होता टिक है आगे देखिए कोशन आ रहा अपना क्या बोलना चाहरा देखिए के थोड्रेट्यूब कि सी आइडी है क्या होता है सी आईडी होता है यह भी आपको पता होना चीजिए के तो ट्रेट्यूब में इस एलेक्ट्रॉन होते न उसका उस सरजन कहां होता है कैसे होता है पुछना चाहरा है तो इसका अंसर साथिओ आप देख पार इसमें तीसरे नमबर का कि के तोड क अप्रतिक श्टापन के का रहा है इसमें क्या होता अलक्टानों का उत्स सरजन होता ठीक आगर देखिए का नस कोश्चन क्या बोलना चाहरा है माइडी है फिर्ट बहुत इंपोर्टन कोश्चन है वीडियो को अंतक देखेगा क्यूंकि साथिओ इसमें बहुत इंपोर्ट हीड़िस व्रद्वा एंपुट्ट सिगनल कर ली आंतर एक स्टीज आवरती पच्छीश है तो यह इंतर के परदे पर कितने चक्र उभेंगी तो साथ कि इसमें आ रहा है अपना आंसर इसका आ रहा है जो इसका आंसर दिया गया है अपना जो इसमें है ना ठीक है ऑनसर टिक दो इसका मईदः आंसर प्णा की जयात्रंग वर्गा कारेयरग त्रускि फिर जनरेटर में उत्पन्य च्बहल ज्यात रंग दिखिए साथक्न को दू दिन बार पढगा आपको शोन अजयाएगा कि फांव फांग्सन जनरेटर तब ट्रता ए prob जनरेटर में मुख्य अंतर यहां कि फांग्सन जन जनरार उठपन करता है क्या करता है यह दिकिए लिशाँकर तरंग्सक्ण तरंग वर्गाकार तरंग त्रिबुजाकार तरंग जब कि एफ जनरेटर उत्पन करता है ठीक है केवल जया तरंग ठीक है आगे देखिए का नेस कोश्चिन क्या बोलना चाहरा है इसमें कुश्चिन अपना कि जया तरंग आकरती की एसी को रेक्टीफाइब करने में एक आप देख पा रहे है श्रोत आवरत्ति के दुगने के बराबर होती है ठीक है आगे देखिएगा कोश्चिन क्या वोलना चाहरा है कोश्चिन अपना कि दो डायोड वाले पूर्ण तरंग रेक्टीफाइर की अपेक्षा ब्रेज रेक्टीफाइर का यहां लाभाई की साथ मतलब ब्रेक्टीफाइर ब्रेक्टीफाइर की इसमटले में दो डाड होते हैं तो उसके अफेक्षा तो यह पता होना चाहिए आपको बहुत इंपॉर्टन कोशिन मैंने पढ़ाए भी था जब इसका फड़ा था आपको उसमें तो उसमें क्या होगा साथी हो भारी ट्रांस्फार्मरों से छुटकारा मिल जाता है किसमें माइड यह ब्राय ड्रिवार पूर्ण रीक्टिफार कि आपक्चा ब्रीज रिप्टिपाह क कला लाब है कि उसमें भारी ट्रांस्फार्मरों से हमें और चुटकारा मल जाता है मतलब अरदीक बड़तर्मश्फार्मर जिसे होता है यह बोलना च आई अगर देखेगा क्वेश्य नूम प्राइमरी क्या करता तो उसका करता रहाती हो वह रेक्टिफाइट में रिपिल को क्या कर देता है दूर करने का वह कारी करता ठीक आगे दिखी का नेस्ट कॉश्चन मोलना चाहरा है कॉश्चन अपना कि स्थान पे अगे देखिए का नेस्ट कोश्चन क्या मूलना चाहरा है देखिएगा एक में इसको मैं इसको लो लो पर मैं टीक है ये देखिए है की थाउट का करता है करता है ना आप सब्सकों पता है और फाइस में देख पारा इसमें की आउटपट ओल्टेता को क्या करता है स्थिर रखता है तुल्टे इस को रेगलेट करने का भी या कारे करता है तिक आगे देखेगा नज बोलना चाहरा है जेनर डायोड को सदियोरी वर्णीये समय कनेक्टर करना ज़े करें क्या जता है आगे देखिएगा बहुत important question है यह question direct exam में उठके आता है question बोलना चाहरा my dear friend आप देख पा रहें कितना important question है कि light emitting diode इसका साथ ही आपको symbol भी याद होना चाहिए light emitting diode क्या होता है ठीक है तता एक photo diode होता है इस सब का साथ ही आपके symbol करते चलिएगा क्योंकि यह बहुत important question देखिए इसका symbol में आपके लिए बना यह तब कैसा symbol होता है तो ठीक है देखी पा रहे हैं तो देखिए साथी मैं आपके लिए आप एक इसका डाइग्राम कैसा होता है तो देखिए यहां LED का नाम आया था इसलिए मैं आपको यहां पर बताया ठीक है आगे देखिए इसमें question था अपना कि light emitting diode को शामान ने तक किस ओल्ट था पर फारवर्ड लिसां में प्रचालित किया जाता है तो माइडियोफर्ण इसका अंसर है देख ओल्ट से तीन ओल्ट मतलब की 1.5 ओल्ट से तीन ओल्ट इसका अंसर मतलब यह है इसका आंसर है ठीक है आगे देखिएगा आपना question थार्टी सब्सक्राइब देखिए इसमें PCB PCB होता है यहां प्रिंटेट सर्किट बोल्ट में निर्माण ऐसे एंचिंग के लिए परियुक्त रासानिक पदार्त इसका अमेकल यूज किया जाता है कौन सा यूज किया तो माइडियोफर्ण बहुत ही इंपर्न कोश्य है एक्जाम में यह सब्सक्राइब पूछा जाता है तो इसका आंसर आपको डारेट पता होना चाहिए कि वहां इतना टाइम नहीं होता आपके पास में एकदम कॉश्चन लेखा और आंसर लगया फंडाक से निकला हुआ से ठीक है तो इसका आंसर है आप देख पा रहे है इसका आंसर जो क्लॉरड होता है कि जो प्रिंटेट सरकित बोर्ड होता है ना वहां पर इंचेंग मैं सका बताया था इसके पाले ग्ल वीडियो देखिएगा क्यों कैसा है ठीक है पता होना चाहिए तो देखिए इंचिंग के लिए प्रियुक्त राशिंन पतारत को अनसार हो धार ही च्छ एक क्वेश्चन यहां एक क्वेश्चन बोलना चाहिए ऑफ्सन दिया कार्बन टेटराफ्लोराइड इसको बोलते हैं CCL4 अधिकतर अधिकतर मतला इसका यूज हम जो क्लास D फिर फायर फिर उद्वित उपकरों में जो लगी आग होती ना इसको बुझाने के लिए CCL4 इसको बोलते कार्बन टेटर क्लोराइड इसको मतलब है के हैलान टाइप इसको बोला जाता है विद्धुत उपकरों में लगी आग है फिर विद्धुत दारों में लगी आग को जो हना उसको बुझाने के लिए इसका यूज किया आता है CCL4 ठीक है काफर सल्पेट अमोनियम क्लोराइड तो आपको पता होना चाहिए वेल्टर होती ना उसमें का यूज कहां ठीक है आगे देखिए का कॉश्चन है अपना कि एक एन पी एन कोश्चन देखिये जाती हो एन पी एन ठीक है टांजिस्टर को पी एन पी टांजिस्टर की तुलन उसमें क्या होता है उसकी प्रचालन टेम्पेश्टर की बडी शिमाति मिर्चालन अपन की बड़ी सिमा होती है इन पी टांजिस्टर होता है ना उसको पी एन पी की तुलना में वर्याता दी जाते ठीक है यह आपको किलिर हो गया और 34 का आंसर असरोन अबर कर टिक आगा आ केचिक है कि एक ट्रांजिस्टर में होते है सपोजेट अपको पता होगा ट्रांजिस्टर क्या है समेडुक्टर यह choosing फोली का बनाता सोंसमें हम क्षान था पेंटा था थो कि आ शूद्य को मिलाते जिस्से हमारा प्राइब अपना फदार्थ बनता पता होगा ठीक है तो देखिए क्या बोलना चाहरा कोश्चन अबना कि एक ट्रांजिस्टर में होते तो माई डिया फ्रेंड क्या होते बताईए इसमें दो पी-एन शेंगम होते है मतलब कि दो पी-एन जेक्शन होते ठीक है आगे को इअपना क्lect नों डिश्चन में बोलना चाहरा देखिए बहुत इंप्रोंट कोश्चन एक क्या है परस लेकिती मितले ट्रांजिस्टर 92 प्रच्रालित यूगती है ठीक कैसे जो SCR होता है कैसे रेक्रफार रेक्टीफ और तो असे सब्सक्राइब होस्ता है वह दोस्तों current device current प्रच्रालित यूगती मतलव डिवैस ब्ला जाता कि अरदा चार्लाख में अवेश वाहक होते है माईडिययफिल्ट सेम excellence button को इसलिए बूला चैको क्योंकि ईसमें क्या होता है जो Пरिखा होता हैना वस्तंस्य मैं क्या होता है के ऐलेक्टरान थinsi मतलब और एक होता है प्रवा होता है इन दौनों के दौराइवला इसमें है आपको ठीक है 37 का अपना तीसा आंसर ठीक आगे देखिए का कोश्चन माई डिये फर्ण बहुत इंपरनों कोश्चन है कि स्थान पर डिसी पावर सप्लाइप परियोग करने का मुख्यलाव कोश्चन रिपेट हो गया यहां पर इसमें इसका अंसर है कि फायती होते है ठीक है तो रिवस में क्या होता है वहां अधन्त होता है कब रिवस में ठीक है तो फारवर्ड में क्या होगा निम्न होगा माई डिये फर्ण या इसका अंसर है ठीक है याद रखिएगा इंब्स आगे देखिए माई डिये फर्ण निर्वाट ट्यूब क्या होती निर्वाट ट् आपरा मतलब कि लो करेंट था उच्छ ओल्टेज डिवाइस से युक्ती बोला जा सकता उसे ठीक है निर्वाट ट्यूब्स होती है उसमें निमने करेंट था उच्छ वोल्टेज युक्ती है ठीक है फोर जिरो का आंसर टूटिक आगे देखी का नेस कोशन मोलना शारा है समे सकती ऑपूरती एकाई में filter कीरया को सुधर जासकता तो माइड यव इसका आ यन्त का मन बढ़ा कर filter कीरिया को को शुधारा जा सकता ठीक है आगे देखिए कुश्चन था अपना इसमें बोलना सरा 42 कि Amplifier का प्रियोग Amplifier का प्रियोग किस को प्राप्त करने के लिए क्या जाता है जनली हम से Amplifier है करने के लिए इसमें वरद्दी करने के लिए करेंट को वर्द्दी करने के लिए Amplifier का यूज किया जाता है प्रवदक बूला जाता है उसे हिंदी में ठीक है आगे देखिए का कुश्चन था अपना इसमें क्या बोलना चाहरा है 43 कमन इमिटर Amplifier में कट आफ रिक वांसी पर आप देख पा रहा है 0.707 इसका अंसर है और सात्यों आपके में में एक बात क्लिक करी होगी यह 0.70 देखा होगा तो जो अपना इसी का आर्मस मान होता है इसको बलते है आर्मस वो याद आला है इसलों मैं बता दे रहा हूँ सात्यों ऐसा र्लेट करते हो चलेंगे ना आप कभी जिंदगे में नहीं भूलेगा याद रखिए का जो अपना इसी का आर्मस मान होतना रूट मैं स्क्वेर इसको होता है इसका मान में 0.707 होता ठीक ह अब इसके साथ में इसका बात आया तो एक एवरेज वेलू भी होते है ठीक है इसका मान क्या होता साथ ही 0.607 है ठीक है यह इसे हम फॉइंड लहाँ देखिए 0.637 यह भी ऐसा याद रखिए गा ठीक है बहुत इंपॉर्टन कोश्चन है इसमें रिफिट होते है ठीक है आ है ठीक है आगे देखिएगा कुष्टिं बूलना चाहरा है कि पैंटोट का प्रवधर गुणह कobic होते है कैसा होत यह पुछन चाहरी जो पैंटोड होता है इसको प्रवधर cohesive application दो फेक्टशे रफे गुणह दजेंगे प्रवदर इसका गुलना चाहरा वान क्या होता है है ना ठीक है तो आपको बताना है कि जब किसी एंप्लिफायर का एंप्लिफिकेशन सुन्य हो जाएगा तो क्या होगा साथ्यों इसमें ग्रिट पाइस कट ऑफ मान से क्या हो जाएगा वह अधिक हो जाएगा अगर आपने पूरा थेवरी अच्छे से इसका पड़ा तो आपक है अगर देखिए का 47 कोशन क्या बोलना चाहरा इसमें देखें कि आगे साथ्यों कोशन तो बहुत है इसमें मैं लेकिन आपको आज 50 कोशन कराऊंगा मतलब कि 25 करा दिया था 20 से 25 करा दिया था ठीक है कि में साथ्यों में तो टाइम जिस्ट करना बहुत मुस्किल हो जाता ह तो देखिए 47 क्या बूलना चाहरा है एंफ्लिफिकेशन का मात्रक है जो होता हुता उसका कोई मात्रक नहीं होता पता होना चाहिए अगर देखिए को स्था इसका आंसर है कि इसका आंसर आज आ इसक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्तिक्ति इसमें इनमें से कोई प्रबाव नहीं पड़ेगा ठीक है आगे देखिए कोश्चन साथ यह बहुत इंबॉटन कोशन इसका देखिए कि ट्राइव ट्राइव कि सुनने सिगनल स्थिति का दर्शात है मतलब क्या दर्शात है तो वह सिगनल ऑल्टे सुननी है यह बताना चाहि ठीक है तो माई डियू फ्रेंट आज के अपने 20 कोश्चन आपको मैं क्लियर करा दिया 20 25 कोशन हो ठीक है कल आपको मैं देखिए का यह जो अपने बहुत इंबॉटन कोशन है जैसे कि आप देख पा रहे समें कि अर्दचालों को में प्रमाणू बंद परश्फर कैसे परमा आपसे को पता है बहुत इंबॉटन कोश्चन में या पर डालते है तो डेली की क्लास आपसे को पता है इस पर डलते हो ठीक साथ यह आपसे को मेरा प्यार भर नमस्तकार